नमस्कार, आप देख रहे हैं Prime News24. मैं हूं आपके साथ श्वेता सिंह। आज सर्किट हाउस पर पूर्व प्रदेश महासचिव किसान कांग्रेस मध्य प्रदेश एडवोकेट अशोक सिंह भदौरिया ने पूर्व भारतीय जनता पार्टी सांसद डॉक्टर रामलखन सिंह पर तेईस शासकीय स्कूलों में कंप्यूटर कक्षा बनाने एवं कंप्यूटर लगाने के लिए करोड़ों रुपए सांसद निधि का दुरुपयोग करने का आरोप लगाया है। साथ ही अशोक भदौरिया ने यह भी कहा कि इस भ्रष्टाचार की पैरवी मेरे द्वारा निरंतर की जा रही थी, लेकिन आज तक इस घोटाले की निष्पक्ष जांच नहीं हो पाई है। हाईकोर्ट के द्वारा इस प्रकरण में जांच के निर्देश हुए थे, लेकिन जांच एजेंसी के द्वारा कोई भी जांच स्पष्ट नहीं की गई और कोर्ट में एफआर लगा दी गई है। एडवोकेट अशोक सिंह भदौरिया ने कहा कि इस घोटाले को विधानसभा भोपाल में भी पूर्व विधायक नरेंद्र सिंह कुशवाहा के द्वारा बताया गया था, लेकिन सत्ता पक्ष में होने के कारण कोई भी ठोस कदम नहीं लिया गया, जिस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर निष्पक्ष जांच कंप्यूटर घोटाले की मांग की गई है। सीबीआई के द्वारा इस प्रकरण की मांग की गई है। यह रही अनियमितता, जिस स्कूल में कंप्यूटर टीचर ही नहीं पढ़ाई कैसे संभव होगी, जिस स्कूल में बिजली कलेक्शन ही नहीं है उसमें कंप्यूटर कैसे चालू होंगे। आज तक उन स्कूलों में कंप्यूटर नहीं है जिन स्कूलों में वितरित किए गए हैं। इन्हीं सभी बातों का खुलासा करने के लिए न्याय की आस लगाए बैठा हूं। एडवोकेट अशोक सिंह भदौरिया ने ये कहा है कि भ्रष्टाचार उजागर कर दोषियों पर कार्यवाही होनी बहुत ज़रूरी है। इसके लिए मैं कानून से बराबर 1999 से लड़ता चला आ रहा हूं और आगे भी जारी रखूंगा।
वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार में डॉक्टर रामलखन सिंह की सांसद निधि से तत्कालीन कलेक्टर मुक्तेश वासड़े के समय में तेईस शासकीय विद्यालयों में एक सौ पंद्रह कंप्यूटर लगाए गए थे, जिसकी कॉस्ट एक करोड़ सात लाख उससे कुछ ऊपर थी। कंप्यूटर कागजों में दिए गए, ऑन स्पॉट पर डिब्बे सप्लाई किए गए, कंप्यूटर एस सी एल के लगना थे, कंप्यूटर असेंबल लगाए गए। बारह हज़ार का कंप्यूटर असेंबल का निन्यानवे हज़ार में खरीद करके सप्लाई किया गया। कंपनियों का चयन तत्कालीन सांसद रामलखन सिंह के द्वारा किया गया था। कंपनियां शॉप एक्ट में रजिस्टर्ड नहीं थी, M P S T C S T paid नहीं थी, फर्जी कंपनियां थीं और उन कंपनी, कंपनी डॉक्टर रामलखन सिंह के द्वारा जो सुझाई गई थी उन्हीं कंपनियों को तत्कालीन कलेक्टर मुक्तेश वासड़े ने सप्लाई का काम दिया उन्हें। ना उन कंपनियों का वेरिफिकेशन कराया, ना उन कंपनियों की कोई जांच रिपोर्ट मंगाई, बारी बारी शासकीय निधि का दुरुपयोग कर दिया गया।
ऐसे कितने स्कूल होंगे जिन स्कूलों में लाइटिंग नहीं है, जिन लाइटों लाइट ना होने की वजह
तेईस ज़्यादातर स्कूलों में लाइट नहीं थी, कंप्यूटर ऑपरेटर नहीं थे, कंप्यूटर कक्ष नहीं थे, कंप्यूटर चलाने के लिए कोई टीचर नहीं था।
जी। जी।
कंप्यूटर के नाम पे सांसद निधि से जो स्वीकृति दी गई वो केवल कागजों में हरियाणा बनाया गया उनको, कागजों में लिखा पढ़ी की गई, स्पॉट पे कहीं कुछ नहीं था।
जी।
मैं लेलोर स्कूल को देखने गया जांच कमेटी के साथ, तो वहाँ उन्नीस सौ सैंतालीस से दो हज़ार तीन तक लाइट ही नहीं थी।
जी। जी।
उस स्कूल में किवाड़ नहीं थे, सांड अंदर बैठे थे। तो मैंने जाँच अधिकारी से कहा कि आप खुद ही तय कर लो कि कंप्यूटर चलने की स्थिति है क्या, इसमें किवाड़ नहीं, कुछ नहीं, जंगली जानवर अंदर घुसे हुए हैं।
जी।
तमाम सारे बारह कला का मैंने विजिट किया, लहलौरी का किया, बैसपुरा का किया, माणेन का किया, जैन कॉलेज का किया, मुझे कहीं पर्याप्त सुविधा नहीं दिखी,
जी। जब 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 ये कंप्यूटर घोटाला हुआ तो माननीय सांसद जी पर जो आरोप लगाया है, ये किस संस्था से थे सांसद?
कच्छ नहीं, कहीं कुछ नहीं। सांसद बीजेपी के, भारतीय जनता पार्टी के सांसद थे और इनके द्वारा जो मामला किया गया, जो घोटाला किया गया है, इसमें एक अभय तिवारी और रीवा का बहुत बड़ा नेता है, वो राम लखन सिंह का दलाल था उस समय, वही कंपनी लेके आया।
जी। जी। जी।
इनने सब करके तीन चार लोगों ने मुक्तेश वासड़े सबके कागजों में पूरा कार्रवाई कर ली।
जी।
हमने 2002 में एक धरना दिया, तत्कालीन प्रभारी मंत्री डॉक्टर गोविंद सिंह को ज्ञापन दिया और उन्होंने इस घोटाले की जांच के जिला योजना समिति में आदेश दिए।
जी। जी।
गोविंद सिंह की जांच डस्टबिन में चली गई, हमको न्याय नहीं मिला।
जी।
उसके बाद हम फिर माननीय उच्च न्यायालय गए, उच्च न्यायालय ने जांच कराई। जांच रिपोर्ट आने के बाद उन्होंने इन सब लोगों को दोषी, आरोपियों को दोषी मानते हुए आदेश हमारे पक्ष में पारित किया।
जी। जी।
हम भिंड जिले की तेरह लाख लोगों की जनता की ओर से लड़ाई लड़ रहे थे, नुमाइंदे थे वहाँ।
जी। उन्नीस सौ निन्यानवे से लगातार आप कंप्यूटर घोटाले की लड़ाई लड़ जी।
2001 से और आज तक लड़ रहे हैं।
जी, अभी तक लड़ते चले आ रहे हैं दो हज़ार
हाँ, मामला हाई कोर्ट रहा, मामला सुप्रीम कोर्ट रहा, सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के ऑर्डर को वैलिड ठहराया।
जी।
सुप्रीम कोर्ट के आदेश के पालन में माननीय नरेंद्र सिंह कुशवाहा के द्वारा विधानसभा लगाई गई।
जी।
उस विधानसभा के दबाव में एफआईआर हुई राम लखन के खिलाफ।
जी।
एफआईआर होने के बाद सरकार बदल गई, कांग्रेस की सरकार आ गई।
जी।
तो इस सरकार में आरोपी का पुत्र आरोपी डॉक्टर राम लखन सिंह का पुत्र भिंड विधायक था, जो कमलनाथ की बैसाखी था।
जी।
इसने कमलनाथ पे दबाव बना के और एफआईआर लगवा दी।
जी।
जो मामला सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में सिद्ध था उसको कमलनाथ ने असिद्ध सिद्ध करके एफआईआर लगा दी।
जी।
आप कोर्ट ने मुझे बुलाया, मैंने ऑब्जेक्शन फाइल किया। आफ्टर ऑब्जेक्शन मेरा ऑब्जेक्शन एक्सेप्ट किया जाकर कमलनाथ ईओडब्ल्यू की एफआईआर खारिज कर दी और नए आठ बिंदु दे दिए, कहते इन बिंदुओं से।
आप कांग्रेस से प्रदेश के महासचिव भी रह चुके हैं, जो कि किसान कांग्रेस के रहे हैं।
जी। जी,
क्या मानते हैं कि ये देश भावना के तहत ये कहीं आपके माध्यम से की जा रही है?
मेरे लिए पार्टी से बड़ी जनता है, पार्टी से बड़ा संविधान है, पार्टी से बड़ी मेरे लिए सरकार नहीं हो सकती।
जी। जी।
जहाँ जनता का हित प्रभावित होता है, मैं पार्टी से बगावत करने के लिए तैयार तब भी था, आज भी हूँ।
अभी तक ये न्याय संगत नहीं हो पाया है, आगे क्या रणनीति?
मुझे सिंधिया शिवराज की सरकार में भी मुझे नहीं लगता कि ईओडब्ल्यू इसमें निष्पक्ष जांच कर पाएगा।
जी। जी।
शिवराज के शिवराज आरोपी का पुत्र शिवराज का भी नहीं अरेस्ट है। और कई भाजपा के जो बड़े भिंड ज़िले के मंत्री विधायक हैं, वो भी उससे मिले हुए हैं। इस जाँच को प्रभावित किया जाएगा।
जी इससे आगे आगे आप क्या आपके अपनी रणनीति हाई कोर्ट जाएँ।
मैं फिर हाई कोर्ट जाऊँगा। हम्म, फिर हाई कोर्ट जाऊँगा मैं और फिर इस लड़ाई को मैं अंतिम स्टेज तक लड़ूँगा। मैंने आपसे कहा कि डॉक्टर रामलखन सिंह लुटेराई नहीं, आर्थिक आतंकवादी है।
जी।
इसकी अवैध संपत्ति की जाँच करा ली जाए, ये कल जेल चला जाएगा।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम है एडवोकेट अशोक सिंह भदौरिया। मैं किसान कांग्रेस का पूर्व प्रदेश महासचिव हूँ।